IPL 2024 के ऑक्शन में कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने अपने स्क्वाड में कई सारे सुपरस्टार प्लेयर्स को इंक्लूड किया है। तो आज के इस स्पेशल वीडियो में हम बात करेंगे IPL 2024 के लिए कोलकाता नाइट राइडर्स के बिल्कुल नए प्लेइंग 11 के बारे में, यानी कि IPL 2024 में कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम कौन से प्लेइंग 11 के साथ उतरेगी। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होगा, इसीलिए वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि यदि आप भी कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के फैन हैं और कोलकाता नाइट राइडर्स से रिलेटेड कोई भी अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना, बस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, उसे ओपन करके हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले, क्योंकि वहां पे आपको केकेआर और आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले मिल जाएगा। तो अगर आप केकेआर के सच्चे वाले समर्थक हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले। तो आइए जानते हैं IPL 2024 के लिए कोलकाता नाइट राइडर्स के नए प्लेइंग 11 के बारे में। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे केकेआर के नए ओपनिंग प्लेयर से। तो कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के प्लेइंग 11 में पहला नाम आता है रहमानुल्लाह गुरबाज का, जो कि इस टीम के पहले विदेशी प्लेयर है और ये खिलाड़ी इस टीम के लिए विकेट कीपिंग का रोल भी निभाएगा। तो केकेआर के प्लेइंग 11 में सबसे पहला नाम आता है रहमानुल्लाह गुरबाज का, जो कि विकेट कीपिंग ओपनिंग बैट्समैन है। और इसके बाद दूसरा बड़ा नाम आता है वेंकटेश अय्यर का, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर हैं, लेकिन इस साल वो केकेआर की टीम के लिए एक बार फिर से ओपन करेंगे और कोलकाता की टीम को पावर प्ले में ताबड़तोड़ शुरुआत दिलाने का प्रयास करेंगे। तो इस वजह से आप लोगों को रहमानुल्लाह गुरबाज और वेंकटेश अय्यर के रूप में केकेआर का नया ओपनिंग पेयर देखने को मिलेगा। और इसके बाद तीसरे नंबर पे आने वाले हैं इस टीम के कप्तान यानी कि श्रेयस अय्यर। श्रेयस अय्यर IPL 2023 में चोट के चलते नहीं खेल पाए थे, जिसके वजह से नीतीश राणा ने कोलकाता नाइट राइडर्स का कप्तानी किया था। लेकिन अब कप्तान श्रेयस अय्यर पूरी तरीके से फिट हैं, तो श्रेयस अय्यर ही कोलकाता नाइट राइडर्स की कप्तानी करेंगे, जिसकी आधिकारिक घोषणा केकेआर की मैनेजमेंट ने कर दिया है। तो कुल मिलाकर के नंबर तीन पे आप लोगों को इस टीम के कप्तान और सुपरस्टार बल्लेबाज श्रेयस अय्यर देखने को मिलेंगे। तो आइए अब बात करते हैं चौथे नंबर के बारे में। तो यहाँ पे आने वाले हैं इस टीम के वाइस कैप्टन यानी कि नीतीश राणा। नीतीश राणा ने IPL 2023 में केकेआर का कप्तानी किया था, लेकिन इस साल वो as a vice captain Kolkata Knight Riders के लिए खेलेंगे, क्योंकि श्रेयस अय्यर वापस आ चुके हैं। तो इस वजह से नीतीश राणा केकेआर के प्लेइंग 11 में नंबर चार पे मिडिल ऑर्डर को संभालेंगे और वहां पे इनका परफॉर्मेंस पूरे आईपीएल में काफ़ी बढ़िया रहता है। इसके बाद पांचवें नंबर पे IPL के one of the best Indian batsman यानी कि रिंकू सिंह देखने को मिलेंगे। पिछले साल रिंकू सिंह ने कोलकाता को कई सारे मैच सिंगल हैंडेडली जिताया था, जहां पे एक मैच में तो उन्होंने एक ओवर में तीस रन बना करके केकेआर को जिता दिया था और अब वो टीम इंडिया के लिए भी तगड़ा प्रदर्शन कर रहे हैं। तो इस वजह से रिंकू सिंह आप लोगों को नंबर पाँच पे देखने को मिलेंगे, जो कि इस टीम के बैटिंग के सबसे बड़े सुपरस्टार प्लेयर माने जा रहे हैं, क्योंकि इनका कंसिस्टेंट फॉर्म केकेआर को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट करा के देगा। इसके बाद नंबर छः पे इस टीम के सबसे बड़े विस्फोटक बल्लेबाज यानी कि ऑलराउंडर आंद्रे रसेल देखने को मिलेंगे, जो कि केकेआर के प्लेइंग इलेवन में फिनिशर का रोल निभाएंगे। और आंद्रे रसेल के पास काफी बढ़िया स्किल है, काफी लंबे लंबे छक्के चौके आसानी से रसल जड़ देते हैं। तो इस वजह से नंबर छह पे आप लोगों को आंद्रे रसल देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत बड़े बैट्समैन हैं और खास तौर पे केकेआर की टीम के लिए इनका प्रदर्शन अनबिलीवेबल होता है। तो इस वजह से नंबर छह पे आंद्रे रसेल को रखा जाएगा, जो कि थोड़ा बहुत गेंदबाजी भी केकेआर की टीम को करके देने वाले हैं। और इसके बाद सातवें नंबर पे इस टीम के एक और ऑलराउंडर सुनील नारायण देखने को मिलेंगे, जो कि वर्षों से केकेआर की टीम की तरफ से ही खेलते आए हैं और सुनील नारायण का प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया होता है। बॉलिंग में इनका इकोनॉमी काफ़ी बेस्ट और इसके साथ ही अंत के ओवरों में ये आसानी से छक्का चौका भी जड़ सकते हैं। और मुझे तो पर्सनली ऐसा लग रहा है कि ऐसा हो सकता है कि जब से गौतम गंभीर मेंटोर बने हैं इनको वापस से ओपनिंग का रोल दिया जाए, क्योंकि सुनील नारायण जब ओपनिंग करते हैं तो काफ़ी डिस्ट्रक्टिव माने जाते हैं। तो हाईली चांस है कि गौतम गंभीर इनको ओपन के लिए भी भेज सकते हैं, लेकिन करेंटली हमने इनको नंबर सात पे रखा है। इसके बाद आठवें नंबर पे आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी यानी कि मिचेल स्टार्क देखने को मिलेंगे, जिनको 24 करोड़ 75 लाख में कोलकाता की टीम ने खरीदा। तो नंबर आठ पे आप लोगों को मिचेल स्टार्क देखने को मिलेंगे, जिनसे इस टीम को काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि स्टार्क के ऊपर कोलकाता की टीम ने काफ़ी पैसा खर्च कर दिया, तो इस वजह से स्टार्क से ये लोग काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं और ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। इसके बाद नवे नंबर पे आने वाले हैं चेतन सकारिया। चेतन सकारिया भी काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है, पहले काफ़ी बढ़िया बॉलर है, पहले ये दिल्ली कैपिटल्स की टीम की तरफ से खेलते थे, लेकिन अब ये कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए नंबर नौ पे आने वाले हैं। इसके बाद दसवें नंबर पे नाम आता है वरुण चक्रवर्ती का, जो कि इस टीम के बढ़िया मिस्ट्री स्पिनर हैं। हालांकि एक सीजन इनका खराब गया था, लेकिन फिर भी वरुण चक्रवर्ती चार ओवर क्वालिटी स्पिन बॉलिंग करके देने में सक्षम है, तो इस वजह से आप लोगों को नंबर दस पे वरुण चक्रवर्ती देखने को मिल जाएंगे। और इसके बाद ग्यारहवें नंबर के बारे में बात करें तो यहाँ पे आने वाले हैं फास्ट बॉलर हर्षित राणा। तो हर्षित राणा को प्लेइंग इलेवन में कोलकाता की टीम जरूर रखेगी, क्योंकि इनका गेंदबाजी का स्किल काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी बढ़िया फास्ट बॉलर है, तो इस वजह से हर्षित राणा नंबर ग्यारह पे देखने को मिलेंगे। तो कुल मिलाकर के कोलकाता नाइट राइडर्स का प्लेइंग इलेवन IPL 2024 के शुरुआती मैचों में इसी प्रकार से होगा। आपके हिसाब से क्या कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम गौतम गंभीर के मेंटोरशिप में तीसरी बार कप उठा पाएगी या नहीं? आप अपनी राय कमेंट में बताना बिल्कुल भी ना भूलें।